नमस्कार, आप देख रहे हैं SV smart tech YouTube channel. बहुत दिनों से इस चैनल पे वीडियो नहीं आ रहा था क्योंकि मैं दूसरे कामों में बिजी था, इसलिए इस चैनल पे थोड़ा ध्यान हट गया था। और चलिए मैं आप सभी को एक पार्सल अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूं। जैसा कि आप सभी को पता है कि आजकल सोशल मीडिया पे न्यूज़ चैनल का जो क्रेज़ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। ऐसे में बहुत सारे लोग ये सर्च कर रहे हैं कि कौन सा माइक अच्छा रहेगा न्यूज़ चैनल के लिए, कौन सा माइक हमें परचेज करना चाहिए और क्या हमें ब्लूटूथ माइक परचेज करना चाहिए न्यूज़ चैनल के लिए या फिर वायर माइक परचेज करना चाहिए। ऐसे में मैं आप सभी को पूरा डिटेल बताने वाला हूं कि अगर आप एक नया न्यूज़ चैनल ओपन किए हैं और आपको कौन सा माइक परचेज करना चाहिए वो सारा डिटेल मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। और मेरा नाम है संतन और आप देख रहे हैं SV smart tech YouTube channel. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दे, देखिए हमारे पास एक फ्लिपकार्ट का पार्सल है, फ्लिपकार्ट से जो हमें रिसीव हुआ है और इस बॉक्स में एक news mic है जो कि वायर है। और देखिए ये हो गया, ये लोगो हो गया, न्यूज़ चैनल के जो लोगो रहेगा वो इस पर चिपकाया हुआ रहेगा। उसके बाद चलिए और भी दिखाते हैं इसमें से बाहर निकाल करके। देखिए ये फोम है जो कि माइक के ऊपर से लगा हुआ रहता है। देखिए ये हो गया माइक। चलिए इसे ओपन करते हैं और देखिए इसके अंदर ये अटैच हो जाता है। उसके बाद ये इसमें लग जाता है गाइस। और इसमें आप जो भी चैनल का लोगो है वो लगा सकते हैं। और इसके अंदर और यूजर मैनुअल है और यहाँ पे सिलिका जेल है और एक स्टिकर है। और चलिए अब इस माइक का डिटेल बताते हैं कि कितना में हम ये माइक परचेज किए हैं। ये माइक हम परचेज किए हैं सात सौ चौंसठ रुपये में। इसका जो प्राइस है वो सात सौ से लेकर एक हज़ार तक के रेंज में रहता है। आप देखिएगा तो कभी बढ़ा हुआ रहेगा, कभी घटा हुआ रहेगा। अब मैं आप सभी को बता देता हूं गाइज़ कि यदि आप नया चैनल ओपन किए हैं न्यूज़ का तो आपको ब्लूटूथ लेना चाहिए या फिर वायर माइक लेना चाहिए। तो मैं आप सभी को बता दूं कि यदि आप बजट के अनुसार देखें तो नया चैनल ओपन किए होंगे तो ऑब्वियसली बात है कि आपके पास बजट काफ़ी लो होगा। तो ऐसे में आपको वायर माइक परचेज करना चाहिए क्योंकि ये माइक जो है वो काफ़ी सस्ता होता है। इसका जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर आप परचेज कर सकते हैं। और यदि आपका चैनल से कुछ अर्निंग आना स्टार्ट हो जाए, रेवेन्यू स्टार्ट हो जाए, तो आप ब्लूटूथ माइक भी परचेज कर सकते हैं। तो हमें आशा है कि आप सभी को ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you.